हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? आज मैं आपके साथ देखिए इस ब्यूटीफुल डिज़ाइन की वीडियो शेयर करने वाली हूँ और ये पैटर्न हमारा देखिए कितना सुंदर, कितना प्यारा डिज़ाइन है ना, बहुत प्यारा लग रहा है ये बना हुआ। बनाने में भी ये बिल्कुल आसान है, आसानी से आप इसे बना लोगे। सिर्फ एट रो का हमारा ये डिज़ाइन है और इसे आप ladies, gents या बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। ये हर एक प्रोजेक्ट में बहुत अच्छा लगेगा बनकर। और इसे बनाने के लिए जो हमें फंदे चाहिए वो सिक्स के मल्टीपल से, जैसे ये छः फंदे, छः फंदे, छः फंदे ऐसे करते हुए जाइएगा। लास्ट में एक फंदा आपने एक्स्ट्रा डाल लेना है, बस एक फंदा, तो ये डिज़ाइन अच्छे से आपका सेट हो जाएगा, इक्वल बन जाएगा। ठीक है, ये सीधी तरफ से इस तरह से और उल्टी तरफ से ये डिज़ाइन हमारा ऐसे बनकर आएगा। तो चलिए जल्दी से शुरू कर लेते हैं इसे बनाना। इसे बनाने के लिए सिलाई में यहाँ पर फंदे मैंने डाल लिए हैं, उन्नीस फंदे लिए हैं यहाँ पर मैंने नीडल में। उन्नीस फंदे डाले। डालने के बाद ये एक सीधा एक उल्टे का मैंने बॉर्डर की दो रो बना ली है। ठीक है, डिज़ाइन को बेस देने के लिए आप कोई भी डिज़ाइन डाल सकते हो इसमें बॉर्डर का। मेरे चैनल पर भी बहुत अच्छे अच्छे बॉर्डर के डिज़ाइन हैं, आप कुछ भी बना लीजिए। ठीक है, तो पैटर्न की फर्स्ट रो सीधी तरफ से आएगी। अब इस फर्स्ट फंदे को उतारेंगे, धागा अपनी तरफ कर लेंगे, ये एक फंदा उल्टा, एक फंदा उल्टा बनाने के बाद धागा दूसरी तरफ कर लेंगे। अब ये एक, दो, तीन, इन तीन फंदों में हमने देखिए ये दो, ये तीन, तीन फंदों में इस तरह से ऐसे सिलाई डालेंगे पीछे से एक साथ। अब इन तीन फंदों से तीन फंदे बना लेंगे हम। ये एक हो गया, फिर धागा अपनी तरफ, फिर से इसे एक बार बनाएंगे ऐसे। ये तीन में से तीन फंदे बनाए, अब इन्हें छोड़ देंगे। अब धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा बना लेंगे, धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा। ठीक है, अब इसी डिज़ाइन को हमने पूरी सिलाई में रिपीट करते जाना है। छः फंदों का डिज़ाइन है, ये छः फंदे हमारे बनकर कंप्लीट हैं। अब इसी डिज़ाइन को दोबारा से रिपीट करना है हमने। ये एक फंदा उल्टा, ये तीन के तीन फंदे फिर से बना लिए सीधा बनाते हुए, एक फंदा उल्टा एक सीधा। इसे दोबारा से रिपीट करेंगे तो धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, धागा दूसरी तरफ, एक, दो, तीन। इन तीन फंदों में पीछे से ऐसे सिलाई डालेंगे, फिर इसे सीधा बना लेंगे, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, फिर से इसे सीधा बना लेंगे। ये तीन से तीन फंदे हो गए हमारे। अब धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा। इसी डिज़ाइन को एक बार फिर से रिपीट करेंगे। ये दो डिज़ाइन हो गए, ये तीसरा डिज़ाइन बना रही हूँ मैं। एक फंदा उल्टा, धागा दूसरी तरफ, ये तीन फंदों में पीछे से सिलाई डालेंगे ऐसे, तीन का एक कर दिया, फिर धागा अपनी तरफ किया, फिर यहाँ पर इसे एक बार फिर से बना दिया। ये तीन से फिर से तीन फंदे बना लिए हमने, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, धागा दूसरी तरफ, ये एक फंदा लास्ट एस स्टिच का सीधा। ऐसे करते हुए हमने पूरी फर्स्ट रो बनाकर कंप्लीट कर ली है। अब सेकंड रो बनाएंगे उल्टी तरफ से, इस फर्स्ट फंदे को उतारेंगे, धागा दूसरी तरफ करेंगे। उल्टी तरफ से जो फंदे हमें जैसे दिखाई दे रहे हैं हर एक रो में हमने सेम वैसे ही बनाने हैं। ये एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, ये तीनों फंदों को ये एक, दो, तीन फंदे उल्टे, फिर धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, देखिए ये उल्टा दिखाई दे रहा है, इसे उल्टा बना लेंगे, धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, ये एक जो हमने तीन फंदों से तीन फंदे बनाए थे इन तीनों फंदों को उल्टा बना लेंगे, एक, दो, तीन। फिर धागा दूसरी तरफ, ये एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, फिर से ये तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन। अब धागा दूसरी तरफ देखिए ये सीधा फंदा दिखाई दे रहा है, इसे सीधा बना लेंगे, लास्ट के फंदे को हम उल्टा ही बना लेंगे। ऐसे ही करते हुए हमने सेकंड रो बनाकर कंप्लीट कर ली है। अब रो थर्ड सीधी तरफ से देखिए इस फर्स्ट फंदे को पहले उतार देंगे। इसे उतारने के बाद ये उल्टा फंदा, ये सीधा फंदा, इन दोनों फंदों को हमने ट्विस्ट करना है। तो सीधे फंदे में इस तरह से आगे से सिलाई लेंगे, निकालेंगे, इस उल्टे फंदे को ऐसे पीछे ले आएंगे, सीधे को आगे। अब पहले सीधे फंदे को ऐसे बनाया सीधा, धागा अपनी तरफ, एक फंदा ये उल्टा, धागा दूसरी तरफ। अब ये सीधा फंदा बीच वाला हम सीधा बनाएंगे। अब फिर से हमने यही करना है, ये सीधा फंदा, ये उल्टा फंदा, इन दोनों को ट्विस्ट करना है। तो पीछे से पहले इस फंदे में ऐसे सिलाई डालेंगे, निकाला, आगे से इसे ऐसे लेफ्ट नीडल में ले लेंगे, इस उल्टे फंदे को अंदर ले आएंगे। अब पहले तो इस उल्टे फंदे को उल्टा बना लेंगे, धागा दूसरी तरफ, अब ये एक फंदा सीधा। अब देखिए ये सीधा फंदा है ना हमारा, इसे भी सीधा बना लेंगे। अब देखिए ये छह फंदों का डिजाइन हमारा बनकर कंप्लीट हुआ है। इन्हीं छह फंदों को हमने फिर से रिपीट करना है। तो कैसे करेंगे देखिए, अब फिर से इन दो फंदों को हमने ट्विस्ट करना है, ये उल्टा फंदा, ये सीधा फंदा। ऐसे करते हुए हमने सीधे फंदे में सिलाई डाली, निकाला, उल्टे फंदे को यहाँ ले आए पीछे से, सीधे फंदे को आगे। पहले इसे सीधा बनाया, धागा अपनी तरफ, इसे उल्टा बना लिया, धागा दूसरी तरफ, ये बीच वाले फंदे को सीधा बना देंगे। अब फिर से हमने ये सीधा फंदा यहाँ लेके आना है, उल्टा फंदा अंदर लेके आना है। पीछे से पहले इस फंदे में ऐसे सिलाई डालेंगे, अब निकालेंगे, सीधा फंदा ऐसे आगे ले आए, उल्टा फंदा यहाँ पर। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, पहले उल्टा फंदा बना लेंगे, फिर सीधा, इस तरह से। ये बीच वाला एक फंदा सीधा ऐसे ही सीधा आएगा। फिर ये एक उल्टा फंदा सीधा फंदा ट्विस्ट करेंगे, ऐसे सीधे फंदे में डालेंगे, उल्टे फंदे को पीछे से ले लेंगे, सीधे को आगे ले आएंगे, ठीक है। पहले इसे सीधा बनाया, अब धागा अपनी तरफ एक फंदा उल्टा, धागा दूसरी तरफ एक फंदा सीधा। अब ये सीधा फंदा ये उल्टा फंदा पीछे से ऐसे सिलाई डालेंगे उल्टे फंदे में, निकाला, आगे से सीधे फंदे को ऐसे पीछे लेना, पीछे वाले उल्टे फंदे को आगे। अब धागा अपनी तरफ, ये पहले उल्टा फंदा बनाएंगे, फिर सीधा बना लेंगे, फिर इस फंदे को भी सीधा बना लेंगे। ऐसे ही करते हुए आपने पूरी रो ये बनाकर कंप्लीट कर लेनी है, ठीक है। अब उल्टी तरफ से ये हमारी फोर्थ रो है। इस फर्स्ट फंदे को उतारेंगे। इस रो में बिल्कुल जैसे हमें जो फंदे दिखाई दे रहे हैं वैसे ही बनाने हैं। ये उल्टा फंदा बनाया, धागा दूसरी तरफ देखिए ये सीधा है, इसे सीधा, धागा अपनी तरफ, फिर से ये एक उल्टा, धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, ये तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, फिर धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, एक उल्टा, धागा दूसरी तरफ, एक सीधा, धागा अपनी तरफ, तीन फंदे उल्टे। जो फंदे हमें जैसे ही दिखाई दे रहे हैं सेम वैसे ही बनाते हुए ये हमने पूरी रो फोर्थ बनाकर कंप्लीट कर लेनी है। अब सीधी तरफ से ये हमारी फिफ्थ रो है। अब बनाना हमने यही डिज़ाइन है, ये वाला डिज़ाइन हमारा देखिए तीन फंदे सीधे हैं यहाँ पर, ये तीन फंदे सीधे हैं यहाँ पर बनेगा। देखिए कैसे बनाएंगे इसे। ये फर्स्ट फंदे को उतारेंगे, एक फंदा सीधा बना लेंगे। अब धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, ठीक है। अब धागा दूसरी तरफ करेंगे, इन तीन फंदों को ऐसे लेंगे सिलाई में, पीछे से सिलाई डालेंगे। अब तीन का पहले एक कर दिया, अब धागा फिर से अपनी तरफ, फिर से इन तीन फंदों को ऐसे ही बना लेंगे। ये तीन से हमने तीन फंदे बना लिए देखिए। अब धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा। अब ये एक दो तीन चार, ये पहला फंदा एस स्टिच का उतारा, एक फंदा सीधा, एक उल्टा, एक सीधा। अब इन चार फंदों को छोड़ दीजिए। अब ये एक फंदा उल्टा, तीन फंदों से हमने तीन फंदे बनाए, फिर से एक फंदा उल्टा, एक सीधा। ये टोटल हमारे छह फंदे हो गए। इन्हीं छह फंदों को पूरी सिलाई में आपने रिपीट करते जाना है। फिर से रिपीट करेंगे तो धागा अपनी तरफ एक फंदा उल्टा बनाएंगे, धागा दूसरी तरफ करेंगे, एक, दो, तीन, इन तीनों फंदों को ऐसे पीछे से सिलाई डालते हुए बना लेंगे सीधा। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, फिर से इसे एक बार बना देंगे। ये तीन से हमने तीन फंदे बना लिए। धागा अपनी तरफ एक फंदा उल्टा, फिर से ये एक सीधा, एक उल्टा, ये एक फंदा सीधा, ये एस स्टिच का फंदा भी हम सीधा बना लेंगे। अब उल्टी तरफ से ये हमारी सिक्स्थ रो है और सिक्स्थ रो में जो फंदे हमें जैसे दिखाई दे रहे हैं ना, सेम वैसे ही बनाने हैं। ये फर्स्ट फंदे को हमने उतार देना है, एक फंदा उल्टा बना लेना है। धागा दूसरी तरफ एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा फिर से सीधा, धागा अपनी तरफ ये एक, दो, तीन फंदे उल्टे, ये एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, फिर से एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, धागा दूसरी तरफ एक फंदा सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, फिर से एक फंदा उल्टा, ये एस स्टिच का फंदा भी उल्टा। उल्टी तरफ से आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगी क्योंकि फंदे साफ-साफ दिखाई देते हैं। जैसे जो फंदे दिखाई देंगे ना हमने वैसे ही उन्हें बनाते जाना है। अब सीधी तरफ से देखिए ये हमारी सेवन्थ रो है, तो सेवन्थ रो को देखिए एक बार फर्स्ट फंदे को आप उतार लीजिए। अब ये सीधा फंदा है, ये उल्टा फंदा है। पीछे से पहले उल्टे फंदे में सिलाई डालेंगे, सीधे फंदे को निकाला, यहाँ पर ले लिया, अब उल्टा फंदा यहाँ पर, धागा अपनी तरफ, पहले हम इस फंदे को उल्टा बना देंगे, धागा दूसरी तरफ, ये सीधा फंदा हमारा सीधा आएगा, ठीक है। ये बीच वाला एक फंदा सीधा। अब इस सीधे फंदे में आगे से सिलाई डालेंगे, उल्टे फंदे में पीछे से ऐसे निकालते हुए इन्हें ट्विस्ट कर लेंगे। अब इन दोनों फंदों को एक को सीधा और एक को उल्टा बना देंगे, फिर धागा दूसरी तरफ, ये एक फंदा सीधा। अब ये सीधा फंदा यहाँ उल्टा फंदा अंदर आएगा तो पीछे से सिलाई डालेंगे। इस फंदे में सेकंड में निकाला, इस फंदे को आगे ले आए, इसे पीछे, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, एक सीधा, ठीक है। ये वाला फंदा भी सीधा, आगे से सिलाई डालेंगे, ऐसे निकाला, ये यहाँ, ये यहाँ, पहले इसे सीधा बना लिया, धागा अपनी तरफ इसे उल्टा बना लिया, धागा दूसरी तरफ एक फंदा सीधा बना लिया। अब सीधे फंदे को यहाँ उल्टे को अंदर लेके आएंगे तो पीछे से सिलाई डाल लेंगे। सेकंड फंदे में निकाला, इसे यहाँ, इसे यहाँ, धागा अपनी तरफ किया, एक को उल्टा, एक को सीधा, इसे भी सीधा। अब ये उल्टा फंदा यहाँ सीधा, यहाँ आगे से सिलाई डालेंगे, इस फंदे में निकाला, इसे यहाँ ले आए, इसे यहाँ।
एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, ये एक फंदा सीधा। ऐसे करते हुए देखिए ये हमने सेवन्थ रो भी बनाकर कंप्लीट कर ली है। अब रो एट हमारी बनेगी उल्टी तरफ से, ठीक है। तो फर्स्ट फंदे को पहले उतार दीजिए, धागा दूसरी तरफ कर लेंगे, ये एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन। अब धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, ये तीन फंदे हमारे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, धागा अपनी तरफ, तीन उल्टे, एक दो तीन, धागा दूसरी तरफ, एक सीधा, एक उल्टा। ऐसे करते हुए ये एट्थ रो भी हमने बनाकर कंप्लीट कर ली है। अब यहीं पर ये आठ सिलाइयों का डिज़ाइन है कंप्लीट हो गया है। इसके बाद आपने क्या करना है, इसे फर्स्ट रो से दोबारा से बनाना है। फर्स्ट रो देखिए यहाँ पर कैसे बनेगी। ये फर्स्ट फंदे को उतारेंगे, एक फंदा उल्टा बना लेंगे। ये तीन फंदे देखिए हमें सीधे दिखाई दे रहे हैं, पीछे से सिलाई डालते हुए इन तीनों को तीन फंदे बना लेने हैं। फिर हमारे ये उल्टा, ये सीधा, फिर इसी पैटर्न को दोबारा से रिपीट करेंगे। ये फंदा उल्टा, ये तीन फंदे देखिए सीधे दिखाई दे रहे हैं, फिर ये उल्टा, फिर सीधा, फिर उल्टा, फिर ये तीन फंदे सीधे दिखाई दे रहे हैं, इन पर तीन से तीन तीन फंदे बनाने हैं। ये देखिए ये एक उल्टा फंदा, एक सीधा फंदा। अगर आपको फिर भी वीडियो में मतलब कि कोई भी डिज़ाइन बनाने में कंफ्यूजन हो, वीडियो को दोबारा से चलाइए और रिपीट कीजिए, देख लीजिए, ठीक है। और मैंने ये उन्नीस फंदों पर डिज़ाइन बनाया है, आप एक बार उन्नीस फंदों पर ही बनाकर देख लेना। वैसे बहुत इजी पैटर्न है, एक बार अगर आपको समझ आ गया बड़े आराम से इसे बना लोगे। तो अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो, बताने का तरीका अच्छा लगा हो, तो प्लीज़ चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। मैं फिर मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, have a nice day.